हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। झारखंड शिक्षक भर्ती के बारे में एक नई अपडेट आई है। देखिए, मैं आपको बताऊं, झारखंड में रोज ना कुछ ना कुछ नियमावली आपको देखने को मिलेगी और वैसे भी झारखंड सरकार के द्वारा जो है कुछ चीज़ें जो है बिल्कुल आखिरी समय में जो है डिसीजन लिया जाता है, जिस वजह से बहुत सारी जो है समस्या आपको देखने को मिलेगी। बाय द वे, आज के न्यूज़पेपर में सरकार के द्वारा जो है विज्ञापन दे दिया गया है अबाउट वो कैंसिलेशन, यानी कि जो पुराना वाला एग्जाम जो होने वाला था उसके बारे में जो है उन्होंने नोटिस निकाल दिया है प्रभात खबर में कि अब जो है ये एग्जाम नहीं लिया जाएगा। खैर, इसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को दो दिन पहले ही मिल गई थी हमारे टेलीग्राम चैनल के माध्यम से। तो देखिए, जो झारखंड सहायक शिक्षक की भर्ती आने वाली है छब्बीस हज़ार एक पदों के लिए, उसमें नए नियमावली में जो है क्या बदलाव किया गया है और किन चीज़ों को जोड़ा गया है उसके बारे में बात करेंगे। इससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपको झारखंड टेट के प्रीवियस क्वेश्चन पेपर, साथ में आकलन परीक्षा के प्रीवियस क्वेश्चन पेपर, देखिए पारा शिक्षक आकलन परीक्षा के पुराने पेपर करने का क्या फायदा होगा वो मैं आपको बताना चाहता हूं। देखिए, जब आप जेटेट के पुराने पेपर को देखोगे तो उससे आपको आइडिया लगेगा कि झारखंड में क्वेश्चन किस लेवल का पूछा जाता है, पहली बात। और पारा शिक्षक आकलन परीक्षा के बारे में जानने से ये फायदा होगा आपको कि लेवल जो है सिक्स टू एट में पूरे भारत में आपको वैसा लेवल नहीं मिलेगा जैसा लेवल झारखंड में पूछा जाता है। यहाँ पे सीधे ग्रेजुएशन लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इंटर लेवल के और ग्रेजुएशन लेवल के क्वेश्चन आपको मिलेगा। अगर आप मैथ वाले स्टूडेंट हो, इंग्लिश वाले हो, आपने अगर सिलेबस देखा है तो आपको आइडिया लग जाएगा। फिलहाल आज आपको एक एसएसटी की जो है सिलेबस देखने को मिल जाएगी। मैं एसएसटी के ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो आप लोगों के लिए ले आऊंगा। तो यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, yourmithunsingh@gmail.com पे आप मुझे मेल कर सकते हो। इंस्टा पे हो then do follow me at the rate I Mithun Singh, वहाँ से जो है आप मुझे फॉलो कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो और आप जो है कॉन्टैक्ट कर लीजिए और प्रीवियस क्वेश्चन पेपर ले लीजिए। सेवेंटी रुपीज़ में आपको ये प्रोवाइड कर दिया जाएगा। और हंड्रेड रुपीज़ में झारखंड के जितने भी एग्जाम हुए ना, उनके झारखंड जीके या फिर स्टैटिक्स जीके, भारत से जो प्रश्न पूछे जाते हैं उसकी आपको जो है आइडिया लग जाएगा। तो ये दोनों आप काम कर सकते हो, जिनको जो पसंद आए वो ले सकता है, ठीक है। अब देखिए, मैं न्यूज़ की ओर चलता हूँ और न्यूज़पेपर की कटिंग यहाँ से आपको दिख रही होगी। यहाँ से देखो, प्रोन्नति के लिए जो है पास करना होगा टेट। वर्ष 2015-16 में नियुक्त इंटर प्रशिक्षित शिक्षकों पर भी लागू होगी नियमावली। देखो, अगर आप फ्यूचर में जो है प्रमोशन पाना चाहते हो तो इसके लिए आपको जो है दो कंडीशन के साथ जो है आगे बढ़ना होगा। सबसे पहले तो टेट की परीक्षा पास होनी होगी, यानी कि टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट आपके पास होना ही चाहिए, अदरवाइज आप आगे नहीं बढ़ पाओगे, पहली बात। दूसरी बात, एक और कंडीशन इन्होंने लगा दिया है, यहां से आप देख पाओगे, अगर आप राज्य के प्राथमिक विद्यालयों में वर्ष 2015-16 में नियुक्त इंटर प्रशिक्षित शिक्षकों को ग्रेड चार अर्थात स्नातक प्रशिक्षित के पदों पर पदोन्नति पाने के लिए जो कंडीशन है उसको पूरा करने के लिए क्लास सिक्स टू एट के आयोजित होने वाली टेट परीक्षा यानी कि झारखंड पात्रता परीक्षा को पास करना होगा। अगर आप वन टू फाइव से प्रमोशन लेकर सिक्स टू एट टीचर बनना चाहते हो, अपर प्राइमरी जाना चाहते हो, तो इसके लिए आपको JTET six to eight pass करना होगा, यानी कि जो काम कर रहे हैं उनके लिए। इन फ्यूचर बहुत सारे लोग वन टू फाइव में जॉब करेंगे और वो सिक्स टू एट के लिए जो है प्रमोशन वाली बात करेंगे, तो उनके लिए ये बहुत फ्यूचर में आप टीचर बनने वाले हो तो आपके लिए आइडिया होना चाहिए कि आपको, अब देखिए सिक्स टू एट में आपसे आपका जो कंसर्निंग सब्जेक्ट है वहाँ से सवाल बहुत बनते हैं। सिक्स टू एट में क्या पूछा जाएगा आपसे, आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन पूछी जाएगी, साथ में और भी जो सब्सिडरीज पेपर है उसको भी शामिल किया जाता है। जैसे अगर मैं बात करूं मैथ्स की, तो फिजिक्स भी पढ़ना होगा आपको, केमिस्ट्री भी पढ़ना होगा और मैथ्स भी पढ़ना होगा, और इक्वली जो है यहाँ पे नंबर डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। तो प्लीज़ इन चीज़ों को ध्यान में रखिएगा और सभी चीज़ों को पढ़ना है आपको। अब आगे देखिए, चाहे वो कक्षा एक फाइव के टेट परीक्षा पहले ही आपने पास कर रखी हो, फर्क नहीं पड़ता है। आपको अगर प्रधानाध्यापक बनना है तो आपको सिक्स टू एट का भी जो है परीक्षा को पास कर लेना होगा। फिलहाल ये खबर थी और इसके रिगार्डिंग जो है छूट वगैरह की कोई बात यहाँ पे नहीं की है। और जो है यहाँ पे एक और बात लिखी गई है, लेकिन पाँच वर्षों की सेवा अवधि वाले शिक्षकों की अनुपलब्धता की स्थिति में अगर कोई नहीं उपलब्ध हो पाता है तो ऐसे में जिन्होंने 20 साल काम कर लिया है उनको इससे छूट दी जाएगी और उनको जो है प्रधानाध्यापक बनाया जाएगा। तो खैर ये दूर की कौड़ी है, 20 साल तक कौन ही इंतजार करेगा। और एक और कंडीशन लगा दी गई है, अगर कोई अवेलेबल नहीं है तब उन्हें जो है प्रमोशन दी जाएगी। तो ये झारखंड के टीचरों के लिए खबर थी और आपके लिए खबर है क्योंकि आप टीचर बनने वाले हो, ठीक है। तो नीचे कमेंट करके आप जहां से भी इस वीडियो को देख रहे हो, सपोज कर लो मैं देवघर से इस वीडियो को बना रहा हूं, आप अगर आप इसे दुमका से देख रहे हो, जामताड़ा से देख रहे हो, तो नीचे कमेंट करके जो है अपने प्लेस का नाम जरूर लिखें, मुझे भी पता चल सके कि आप इस वीडियो को कहां से देख रहे हो। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.